अब यह जो प्रोग्राम है यह भी मैंने बनाया है bracket text editor पर और यहां पर यह css related animation है तो यह आप इसे देख सकते हैं और यहां पर इसे file पर जाकर इसको भी कर देता हूं save तो यह save किया मैंने यहां पर मैं इसको नाम देता हूं animation animation के नाम से इसको save करता हूं यह animation लिखा और dot stml लगाना ज़रूरी क्योंकि stml के परके extension होती है तो यह stml लगा करके इसको save कर दिया हमने अब हम इसको कराएंगे run तो यहां पर जाकर के इसको run करवा देते हैं जैसे इसको run करवाएंगे तो आप देखेंगे कुछ इस तरह का animation यह दिखा रहा है यह देख सकते हैं यह automatically move कर रहा है यह box जो है यह automatically move कर रहा है ठीक है फिर मैं इसको refresh करूँगा यह फिर move करेगा और इसके साथ साथ इसका color भी change होगा तो कैसी लगी यह वीडियो मुझे बताईएगा और इसके लिए detail में वीडियो आती रहेंगी यह demo वीडियो है दिखाने के लिए सक्थ आपको पसंद होगी तो आगे वीडियो आती रहेंगे ठीक है यह ध्यान रखिएगा कि यह chrome safari और opera browser को ही support करेगा तो यह बात आप ध्यान रखिएगा आप इसे internet explorer पे नहीं रन करा सकते यह internet explorer को support नहीं करेगा